नमस्कार, The India Top देख रहे हैं आप। बिहार में दो सीटों पर उपचुनाव हैं, कुशेश्वर स्थान और तारापुर में। महागठबंधन के अंदर भारी घमासान है। राजद ने अपने प्रत्याशी उतारे हैं और कांग्रेस ने भी दोनों सीटों पर प्रत्याशी उतार दिए हैं। आपको बता दें, राजद की तरफ से कहा जा रहा है कि राजद अच्छी स्थिति में है, राजद दोनों सीटें जीत सकती है, लेकिन कांग्रेस का कहना है कि बिहार विधानसभा के चुनाव में कुशेश्वर स्थान की सीट कांग्रेस के खाते में थी तो कांग्रेस इस पर चुनाव लड़ेगा। इसी बीच भक्तचरण दास बिहार आए हैं, कांग्रेस के प्रभारी हैं, बिहार प्रदेश के प्रभारी हैं और सदाकत आश्रम में एक बड़ी बैठक चल रही है जिसमें कार्यों की समीक्षा की जाएगी। साथ ही भक्तचरण दास ने मीडिया से बातचीत करते हुए राजद पर कई सारे गंभीर आरोप लगाए हैं और कहा है कि राजद महागठबंधन को तोड़ना चाहती है, कमजोर करना चाहती है। कांग्रेस लालू प्रसाद यादव के उन राह पर चल रही है, उन विचारों पर चल रही है जिसको लालू प्रसाद यादव ने बिहार में बनाया है और बिहार में सत्ताधारी पार्टियां हैं जो कम्युनल ताकत है उनके खिलाफ हम लोग चुनाव लड़ रहे हैं। ऐसी स्थिति में राजद को यह सोचना चाहिए कि कुशेश्वर स्थान की सीट हमारी है तो हमें लड़ने दिया जाए। उन्होंने सीधे तौर पे दो तीन दिनों का अल्टीमेटम दे दिया है और कहा है कि आने वाले दो तीन दिनों में राजद फैसला कर ले, अन्यथा इसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा। उसके बाद उन्होंने बिहार विधानसभा चुनाव 2020 का भी जिक्र किया और कहा कि 70 सीटें कांग्रेस को दी गई थी, लेकिन उसमें 26 सीटें ऐसी भी थी जिस पर कांग्रेस ने कभी चुनाव नहीं लड़ा था। यानी उन्होंने बताया कि 26 सीटें पर कांग्रेस कमजोर थी, वही सीटें उन्हें दे दिया गया जिससे वोट डिलीवर नहीं हो पाने के कारण कांग्रेस को 16 से 17 सीटों पर सिमट कर रह जाना पड़ा। लेकिन इस बार की स्थिति बदली है। कुशेश्वर स्थान में उनके जो प्रत्याशी हैं उनको वोट प्रतिशत वोट और ज़्यादा मिले हैं और वोट अच्छे खासे मिले हैं। ऐसी स्थिति में उनको वो सीट चाहिए। आज कांग्रेस मुख्यालय में एक बड़ी बैठक हो रही है। देखने वाली बात यह होगी कि इस बैठक के बाद क्या निकल कर सामने आता है। हालांकि कांग्रेस और राजद दोनों के आलाकमान ने सीधे तौर पर कह दिया है कि हम दोनों लोग चुनाव लड़ेंगे, फ्रेंडली चुनाव लड़ेंगे, लेकिन टक्कर हमारे और राजद के बीच होगी, यानी टक्कर कांग्रेस और राजद के बीच होगी, जदयू इसमें कहीं नहीं है। देखने वाली बात यह होगी कि तीस को मतदान होगा, दो को परिणाम आएगा, उसके बाद क्या कुछ निकल कर सामने आता है, कौन सी पार्टी के हाथ हार लगती है और कौन जीत पाता है।